देखिए, गैमीट्स बनने की प्रोसेस को gametogenesis कहा जाता है। The process of formation of gametes is called gametogenesis. और ये प्रोसेस ह्यूमंस के अंदर प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स जैसे मेल में टेस्टिस और फीमेल में ओवरी, वहां पर कंप्लीट होती है, वो भी प्यूबर्टी आने पर। अब इस प्रोसेस में जो हॉर्मोन्स हैं वो तो मेन रोल प्ले करते ही है, लेकिन साथ में कुछ विटामिन्स जैसे विटामिन ई का भी मेन रोल है। अगर विटामिन ई की कमी बॉडी में हो जाए तो गैमीट्स बनने की जो प्रोसेस है उस पर भी इफेक्ट पड़ता है। इसके अलावा देखा जाए तो विटामिन ए भी कुछ हद तक यहाँ पर रोल प्ले करती है। अब ये जो गैमीट बनने की प्रोसेस है जिसमें हमने कहा कि गैमीट्स बनते हैं स्पर्म और ओवा, ये जो गैमीट्स हैं उसकी प्रोसेस को gametogenesis कहा जाता है। और हमारे ह्यूमंस के अंदर जो गैमीट्स हैं वो दो टाइप के हैं, मेल में बनने वाले स्पर्म और फीमेल में बनने वाले ओवम। तो जब गैमीट्स हमारे दो टाइप के हैं तो gametogenesis की जो प्रोसेस है वो भी दो टाइप की होगी। मेल में स्पर्म बनने की प्रोसेस को कहा जाएगा spermatogenesis और फीमेल में ओवम बनने की प्रोसेस को कहा जाएगा oogenesis. तो यहाँ पर इस लेक्चर के अंदर, इस वीडियो के अंदर हम पढ़ेंगे spermatogenesis और साथ में देखेंगे कि स्पर्म में बनने में जो हॉर्मोन्स का जो रोल होता है, हार्मोनल रेगुलेशन जो है, उसको हम जानेंगे। तो पहले हम यहाँ स्टार्ट कर रहे हैं spermatogenesis. देखिए, एनसीईआरटी के अंदर आपको ये डायग्राम दिखाई देगा जो कि है सेमेनिफेरस ट्यूबुल के सेक्शनल व्यू का, जिसमें आप ये देख रहे हैं जो डार्क कलर का, जो रेड कलर का जो बाउंड्री दिखाई दे रही है आपको बीच बीच में, ये है इंटरस्टिशियल स्पेस, जहां पर पाई जाती है लेडिग सेल्स, जो कि इनको हम बोलते हैं इंटरस्टिशियल सेल भी, जो कि एंड्रोजन यानी मेनली टेस्टोस्टेरोन को रिलीज करती है, जो कि स्पर्म बनाने में हेल्प करता है, साथ में सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर को भी ये डेवलप करता है मेल बॉडी में। इसके साथ ही आप देखते हैं अंदर की तरफ जो लाइट पिंक जो है, ये पिंक कलर का जो एरिया है, यहाँ पर आप बहुत सारा गुच्छा देख रहे हैं सेल्स का, जो कि है सेमेनिफेरस ट्यूबुल के अंदर वाला पार्ट, उसके अंदर का जो ल्यूमेन है वो वाला पार्ट है, जहां पर आपको मेनली दो टाइप की सेल्स दिखाई देती है। एक तो किनारे की तरफ आपको दिखेगी इमैच्योर मेल जर्म सेल, जिसको बोलते हैं स्पर्मेटोगोनियम, सिंगुलर है और बहुत सारा बोलेंगे तो spermatogonia. इसी के साथ में आपको आसपास जो है न्यूट्रिशन देने वाली सेल दिखाई देती है, जिनको हम बोलते हैं सर्टोली सेल्स या नर्स सेल्स। तो ये था इसका जो आपने स्ट्रक्चर देखा। इसी का अगर आप दूसरा डायग्राम भी एक एनसीईआरटी में दिया है जो कि इसका एनलार्ज व्यू है सेमेनिफेरस ट्यूबुल का। तो यहाँ पर आप देखते हैं साइड में ये आपको क्या है, ये लेडिग सेल दिखाई दे रही है इंटरस्टिशियल स्पेस के अंदर। अंदर की तरफ जो ल्यूमेन है सेमेनिफेरस ट्यूबुल का वो दिखाई दे रहा है यहाँ पर। जो किनारे की तरफ जो सेल लगी हुई दिखाई दे रही है वो आपकी स्पर्मेटोगोनियम है, ठीक है। उसके अलावा अगली तरफ आप देखते हैं तो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट है और उसी में जो कॉलम शेप की जो सेल है कॉलमनार सेल्स, वो है सर्टोली सेल्स। इनके अलावा आप देख रहे हैं सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, स्पर्मेटिड और मेल जर्म सेल्स। तो ये जो आप चीज़ें सब देख रहे हैं यही हमें यहाँ पर पढ़ना है। इसी सेमेनिफेरस ट्यूबुल के अंदर ये जो सेल्स हैं हमारी, ये एक के बाद एक कैसे बनी है, स्पर्म आखिरी में कैसे बना है, यानी spermatozoa कैसे बना है, यही हम यहाँ पर देख रहे हैं। तो देखिए अब यहाँ पर आप बोर्ड पे आते हैं तो हम देखते हैं कि spermatogenesis की जो प्रोसेस हम क्या बोलते हैं, मेनली आएंगे। अभी तक तो हमने इंट्रोडक्शन देखा, तो हम क्या बोलते हैं, process of formation of sperms, sperm बनने की प्रोसेस किससे है, from immature germ cell, immature male germ cells. ठीक है, यहां पर मेल आ जाएगा, मेल जर्म सेल जो है इमेच्योर, जिसके लिए वर्ड भी यूज होता है स्पर्मेटो, spermatogonia. एक है तो स्पर्मेटोगोनियम और बहुत सारी है तो spermatogonia. तो spermatogonia से जो स्पर्म है उसकी बनने की प्रोसेस को हम spermatogenesis कहते हैं। अब ये जो spermatogonia है एक तरह से क्या है, ये एक टाइप की मियोसाइट है। क्या है ये, एक टाइप की मियोसाइट है। और मियोसाइट क्या होती है, जिसमें डिप्लॉइड जो होती है, डिप्लॉइड मतलब दो सेट जिसमें क्रोमोसोम के होते हैं। इसका मतलब हमारे ह्यूमंस में कितनी सेल, कितने क्रोमोसोम होते हैं, डिप्लॉइड है तो 46 क्रोमोसोम होते हैं। तो यहाँ पर कितने 46 क्रोमोसोम होंगे। आप इसको स्पर्म मदर सेल भी कह सकते हैं, यानी कि इसी में मियोसिस होने के बाद में हमारे एक सेल से, एक spermatogonia से, स्पर्मेटोगोनियम से चार हैप्लॉइड स्पर्म बनेंगे। ये जो स्पर्म है कहाँ बन रहे हैं, टेस्टीज में जो सेमिनिफेरस ट्यूबुल है उसके अंदर बन रहे हैं। और कब बन रहे हैं, जब मेल जो है प्यूबर्टी वाली एज में आ जाता है, यानी कि वही 11-12 साल की एज में जब आया था तब ये स्पर्म बनने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि टेस्टोस्टेरोन बनना जरूरी है। देखिए लगभग 10 साल की उम्र के आसपास लेडिग सेल्स एक्टिव हो जाती है, बन जाती है अच्छे तरीके से, तब वो एंड्रोजन यानी कि टेस्टोस्टेरोन हार्मोन रिलीज करना शुरू करती है। इसलिए 10 साल के बाद जनरली एक एवरेज एज अगर देखी जाए तो 10 साल के बाद ही मेल के अंदर स्पर्म बनने शुरू होते हैं। ठीक है, क्योंकि मेन जो रोल है वो लेडिग सेल का है। लेडिग सेल जब तक नहीं होंगी तो टेस्टोस्टेरोन नहीं होगा, टेस्टोस्टेरोन नहीं होगा तो स्पर्म भी नहीं बन पाएंगे। तो देखिए इस प्रोसेस को हम एक फ्लो चार्ट से पढ़ते हैं कि किस तरीके से एक एक सेल यहाँ पर बन रही है, उसको देखते हैं। देखिए प्रोसेस शुरू होती है सेमिनिफेरस ट्यूबुल के अंदर। जब टेस्टोस्टेरोन बॉडी में अच्छी तरह से बनने लगता है, लेडिग सेल अच्छे से डेवलप हो जाती है, तब सेमिनिफेरस ट्यूबुल के अंदर जो इमेच्योर मेल जर्म सेल, या फिर हम लिख सकते हैं प्रीमोर्डियल जर्म सेल्स, या फिर क्या लिख सकते हैं immature male germ cell, short में लिखा है, जो कि प्लॉइडी कितनी होगी भाई, अभी तक जब तक मियोसिस की बात ना हो तब तक हर एक सेल में कितने क्रोमोसोम होंगे, डिप्लॉइड होगी तो 46 क्रोमोसोम होंगे। और मेल की बात चल रही है तो जाहिर सी बात है 44 प्लस एक्स वाई लिखेंगे, एक्स एक्स का कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि मेल की बात।
तो प्रीमोर्डियल जर्म सेल्स होती है, सबसे पहले क्या करती है, माइटोसिस होती है उन सेल्स के अंदर, अपनी नंबर में, अपनी संख्या में वो बढ़ोतरी करती है, नंबर में इंक्रीज होती है। देखिए जैसे यहाँ पे बनाया इंक्रीज इन नंबर, अब यहाँ पे मैंने बना दिया कि इंक्रीज होते हुए मैंने चार बना दिया एक्स, बहुत सारी होती है। माइटोसिस से आपको पता है एक सेल से दो सेल बनती है, क्रोमोसोम नंबर सेम रहता है। तो माइटोसिस जब तक रहेगी तब तक डिप्लॉइड ही सेम रहेगी, डिप्लॉइड ही मतलब प्लॉइड ही सेम रहेगी, डिप्लॉइड ही रहेगी सेल। तो इन नंबर में इंक्रीज हुआ है तो आप देख रहे हैं forty four plus X Y इन सब में लिखा है। इन सभी को मैंने इस यहाँ पे नाम क्या लिखा है, spermatogonia. एक्चुअल में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये प्रीमोर्डियल जर्म सेल भी एक टाइप की spermatogonia है, ये भी spermatogonia है, ठीक है। बात सिर्फ इतनी है कि जो प्रीमोर्डियल जर्म सेल्स है, यहाँ से जब माइटोसिस होती है, जब ग्रोथ होती है, ग्रोथ होने के बाद में क्या रहता है कि कुछ spermatogonia मियोसिस करने लायक नहीं होती और कुछ जो है अपने आप में जो है कैपेबिलिटी अपने अंदर लाती है कि जिसके कि वो मियोसिस उनमें हो सके। तो यहाँ पर क्या लिखा है कि spermatogonia, आप मान सकते हो कि ये spermatogonia टाइप ए है, ये टाइप बी है, इनमें ग्रोथ होगी, ग्रोथ होने के बाद में कुछ spermatogonia जो है क्या करेंगी, ओकेशनली डिवाइड कर सकती है मियोसिस के थ्रू। जो ओकेशनली डिवाइड कर लेंगी उनको हम बोलेंगे प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, और जो नहीं कर पाएंगी उनकी बात हम यहाँ कर ही नहीं रहे। मैंने क्या कहा, आपको ध्यान रखना है कि माइटोसिस हुई, नंबर में इंक्रीज हुआ तो बहुत सारी क्या बनी, spermatogonia बनी। अब इसमें भी क्या है कि कुछ spermatogonia, मान लीजिए मैंने कहा कि ये वाली फॉर एग्जाम्पल, इसमें क्या है, ये मियोसिस करने के लायक है, स्पर्म बनाने के लायक है, तो ओकेशनली इनमें से सभी नहीं, कोई कोई जो भी ओकेशनली डिवाइड करेगी समय आने पर, उसी को हम क्या बोलेंगे, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट कहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे 44 प्लस एक्स वाई, इसका मतलब ये भी डिप्लॉइड है और 46 क्रोमोसोम यहाँ पर है। तो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट भी क्या है, 46 क्रोमोसोम है, अभी तक मियोसिस नहीं हुई है। अब क्या होगा, अब यहाँ से आपको देख सकते हो कि यहाँ से लेके यहाँ तक, स्टार्टिंग से यहाँ तक अगर आप देखो तो यहाँ पर माइटोसिस हुई, नंबर में इंक्रीज हुआ है, नंबर बढ़ा है, तो नंबर बढ़ा है तो ये जो पहला, आप चाहो तो इस ये जो पूरी spermatogenesis है इसको आप तीन फेस में डिवाइड कर सकते हो। तो यहाँ से नंबर में इंक्रीज हुआ है तो इस फेस को आप कहोगे मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन फेस आप इसको कहोगे, ठीक है। दूसरी बात, यहाँ से आप यहाँ तक देखते हो तो यहाँ पर क्या ग्रोथ हुई है, ये यहाँ पे छोटे थे, ये साइज में बढ़ गई है। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट क्या है, ग्रोथ हुई है, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, इंक्रीज इन साइज, साइज में इंक्रीज हुई तो ये नंबर दो जो हो जाएगा हमारा, ये है ग्रोथ फेज, दूसरा आ जाएगा ग्रोथ फेज, और तीसरा आता है मल्टीप्लीकेशन फेज जो यहां से लेके एंड तक होगा मल्टीप्लीकेशन, ठीक है, मैच्योरेशन। तो यहां पर तो तीन फेज हैं ये, सॉरी तीसरा मैच्योरेशन, पहला मल्टीप्लीकेशन, दूसरा ग्रोथ और तीसरा हो जाएगा मैच्योरेशन फेज, क्योंकि यहां से लेके यहां तक मैच्योर यहां पर पूरा कंप्लीट स्पर्म बनेंगे। तो इस पर प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट थी, नंबर कितना है टू एन, यानी कि डिप्लॉइड फोर्टी सिक्स। अब क्या होगा, इसमें मियोसिस होनी शुरू होगी। अब मियोसिस आपको पता है दो टाइप की होती है, मियोसिस फर्स्ट और मियोसिस सेकंड। मियोसिस फर्स्ट के अंदर आपको पता है रिडक्शनल डिवीजन है, वो क्रोमोसोम नंबर आधे करता है, जबकि मियोसिस सेकंड सेम रखता है। तो देखिए मियोसिस फर्स्ट हुई, मियोसिस फर्स्ट से क्या बनी हमारी दो सेल बनी। आपको पता है कि यहाँ पर 44 प्लस एक्स वाई था, तो आधे 22 22 अलग हो गए, 22 22 अलग हुए, और एक्स वाई जो था एक एक्सिस में एक वाई, यानी कि दो सेल हमारी बनी यहाँ पर एक, एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से, जिनको हमने क्या बोला, इन दोनों सेल्स को सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स कहा। अब यहाँ पर मियोसिस हुआ है तो इनकी प्लोइडी क्या होगी, हैप्लॉइड होगी, यानी कि क्रोमोसोम कितने हो गए, 23 हो गए। इनको क्या बोला, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। अब एग्जाम में एमसीक्यू आते हैं, वहां पर आ, बोल देगा कि प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट हैप्लॉइड है कि डिप्लॉइड है, टोटल नंबर क्रोमोसोम कितने हैं। तो दिमाग में बच्चे के आता है कि शायद इस पर मियोसिस फर्स्ट हुई है तो मियोसिस फर्स्ट के बाद में प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट आएगी, जबकि मियोसिस फर्स्ट के बाद में सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट आती है। बच्चा सोचता है कि मियोसिस सेकंड के बाद में सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट आएगी, लेकिन ऐसा नहीं है, कंफ्यूजन होता है। तो आपको इस चीज का ध्यान रखना है। तो मियोसिस फर्स्ट के बाद में सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट आती है, ना कि primary spermatocyte. Primary spermatocyte mitosis और ग्रोथ होने के बाद में होती है, वो एक तरह से स्पर्म मदर सेल है, वही है, ठीक। अब सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स जो है यहाँ पर, इसमें क्या होगा, मियोसिस सेकंड होगी। ये मियोसिस फर्स्ट था, अब यहाँ से क्या हुई, मियोसिस सेकंड हुई। मियोसिस सेकंड होगी तो क्या होगा, ये सेम एक से दो, इससे दो। अब क्रोमोसोम नंबर सेम रहेंगे क्योंकि मियोसिस सेकंड में, में कोई भी रिडक्शन नहीं होता क्रोमोसोम का। तो इससे क्या हुआ, सेम तेईस तेईस क्रोमोसोम वाले एक्स एक्स वाले बने और दो सेल यहाँ पर वाई वाई क्रोमोसोम वाली बनी। इनको हम क्या बोलते हैं, Spermatids. तो Spermatids की प्लोइडी क्या है, ये भी हैप्लॉइड है। अब यहाँ से क्या होगा, Spermiogenesis होगा, यानी कि transformation of spermatids into spermatozoa. Is this process is known as spermiogenesis. अब इसमें क्या हुआ है कि जो सेल है ये नॉर्मल सेल है, नॉर्मल सेल है तो अगर मैं यहाँ पर इसको बनाऊँ, जैसे ये ये सेल मेम्ब्रेन है, ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस में क्या है अपना 22 प्लस एक्स, मैंने खाली एक्स बना लिया है, ठीक। और इधर की साइड में अगर इसको बात करें तो ये सेल है, ये इसका न्यूक्लियस है, तो इसमें 22 प्लस वाई। अब नॉर्मल ये जो सेल है ये क्या है, एक हैप्लॉइड सेल है जिनको हम बोलते हैं Spermatids. अब इसमें ट्रांसफॉर्मेशन होगा, आपको पता है सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है, साइटोप्लाज्म होता है, उसमें माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं, उनमें गोल्जाई बॉडी होते हैं, ठीक है, उनमें सेल मेम्ब्रेन होती है। तो इन सब का ट्रांसफॉर्मेशन एक स्पर्म में होगा। आपके सिलेबस में ज़्यादा नहीं है, लेकिन हल्का मैं बताता हूँ आपको कि सबसे पहले Spermiogenesis के अंदर सबसे पहले ये सेल जो है ये इलोंगेट होना शुरू हो जाएगी। इलोंगेटेड मतलब इस तरह से, ये न्यूक्लियस इस तरह से, जैसे ये मैं बोला एक्स है, ये जो गोल्जाई बॉडी है ये सामने फ्रंट की तरफ आना शुरू हो जाता है, और माइटोकॉन्ड्रिया जो है ये न्यूक्लियस के पीछे जितने भी माइटोकॉन्ड्रिया है ये सारे माइटोकॉन्ड्रिया इस तरीके से स्पाइरल फॉर्म में इस तरह से आने लगते हैं। धीरे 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 और इलोंगेशन चलता है और ये आगे जो, जो गोल्जाई बॉडी है ये आगे इस तरीके से यहाँ पर कवर कर लेता है टिप को। इसके जस्ट पीछे की तरफ क्या रहता है हमारा न्यूक्लियस, माइटोकॉन्ड्रिया स्पाइरल फॉर्म में अरेंज हो जाते हैं और बाकी का जो बचा साइटोप्लाज्म है वो इस तरीके से टेल की फॉर्म बनाता है। आखिरी में चल के, यहाँ पर जगह नहीं है तो मैं यहाँ पर बना देता हूँ। आखिरी में होता क्या है कि नॉर्मली इस तरीके से अगला पोर्शन जो है आप स्ट्रक्चर पढ़ेंगे जब स्पर्म का, तो वो एक्रोसोम बनाता है, ये जो है हेड बन जाता है, ये यहाँ पर जो है माइटोकॉन्ड्रिया आ जाएंगे स्पाइरल, और बाकी बचा हुआ साइटोप्लाज्म है वो टेल की फॉर्म में आ जाता है। यानी कि मेन जो इस प्रोसेस में हेल्प करता है वो गोल्जाई बॉडी है, न्यूक्लियस आ गया, माइटोकॉन्ड्रिया, साइटोप्लाज्म और बाकी बची इसके कवर करने वाली सेल मेम्ब्रेन। तो ये जो सारे के सारे ये चार हमने बनाए, ये सेल है स्पर्मेटिड, इन चार से क्या हुआ, ट्रांसफॉर्मेशन होके यहाँ से एक्स एक्स वाई वाई यानी कि दो एक्स दो वाई ए इन पूरी एक 44 प्लस एक्स वाई spermatogonia से इस तरीके से चार Spermatozoa या सिंपल कहें स्पर्म यहाँ पर बनते हैं। और स्पर्म में कितने क्रोमोसोम रह जाएंगे, 23, यानी कि आपके जो 50% जो स्पर्म होंगे उनमें एक्स क्रोमोसोम होगा और 50% स्पर्म्स में वाई क्रोमोसोम होगा। इसलिए बच्चे जब होते हैं तो उसमें 50% चांस होता है, इक्वल चांस होता है कि होने वाला बच्चा मेल भी हो सकता है, फीमेल भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि फीमेल में तो हमेशा एक्स क्रोमोसोम ही होगा ओवा में, लेकिन मेल के अंदर आधे गैमीट्स एक्स वाले और आधे गैमीट्स यानी कि स्पर्म वाई वाले होते हैं। इतनी प्रोसेस होने के बाद जब ये Spermatozoa बनता है, ये सारी प्रोसेस कहाँ चल रही है? अच्छा, यहां से यहां तक का जो फेस है ये कैसा था, मैच्योरेशन, तीसरा फेस। तो तीन फेस में आप इसको डिवाइड कर सकते हो, ठीक। अब यहां से मैं इसको यहां से मिटा रहा हूं। अब यहां से होगा क्या, आगे का जो प्रोसेस है, ये जो Spermatozoa यहां पर बन चुका है, अब ये Spermatozoa ऐसा नहीं कि बस ये रेडी हो चुका है, जब ये Spermatozoa यहां पर बन चुके हैं, स्पर्म बन चुके हैं, Spermatozoa यहां पर बन चुके हैं, मेटोजोआ, क्या है? प्लॉइडी 23, यानी कि हैप्लॉइड। अब ये क्या करेंगे, ये सारे के सारे कहाँ हैं? ये मान लीजिए सेमेनिफेरस ट्यूबुल है, ठीक है। इस तरह से हम देख रहे थे क्या था कि भाई ये बाहर का जो ये स्पेस है, ये वाला स्पेस है, यहाँ पर हमारी कैसी थी, यहाँ पर थी बेटा लेडिग सेल, लेडिग या इंटरस्टिस, जो कि एंड्रोजन टेस्टोस्टेरोन रिलीज कर रही थी, ठीक है जी। और ये जो है यहाँ पर ये थी हमारी spermatogonia. ये कैसी थी? spermatogonia. देखिए ध्यान से, spermatogonia ये बहुत सारी थी, ठीक है जी। और यहाँ पर, यहाँ पर हम क्या देख रहे थे कि भाई ग्रोथ हुई, साइज में बढ़ी, नंबर इंक्रीज हो गया, तो ये क्या बन गई थी हमारी, ये बन गई थी प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट जो कि है हमारी, शॉर्ट में लिख रहा हूं, ये भी डिप्लॉइड है, ये भी डिप्लॉइड। यहां पर हमने कॉलम जैसी सेल हमने देखी जो कि थी सर्टोली सेल, सर्टोली सेल जो कि न्यूट्रिशन देगी। अब बात ये आती कि यहां से डिवाइड करते करते प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट से हमारे स्पर्मेटिड, स्पर्मेटिड से आखिरी में क्या बन जाते हैं, Spermatozoa बन जाते हैं। अब ये Spermatozoa, ये मान लीजिए कि ये क्या है हमारी, मैं यहाँ बनाता हूँ सर्टोली सेल जो है, ये इस तरह से कॉलम जैसी सर्टोली सेल है जो कि नर्स सेल है। अब ये जो Spermatozoa है ये क्या करेंगे, अपना हेड इसे अंदर इसमें डाल देंगे, अपना हेड अंदर डाल के क्या करते हैं, इससे न्यूट्रिशन लेते हैं। न्यूट्रिशन जब लेंगे, न्यूट्रिशन लेने के तुरंत बाद क्या करते हैं, ये इस सर्टोली सेल से निकल जाएंगे। न्यूट्रिशन लेने के बाद में सर्टोली सेल से ये क्या हो गए, ये निकल गए, ठीक है, निकल जाते हैं यहाँ से। यहाँ से निकलने के जब ये सर्टोली सेल से न्यूट्रिशन लेकर निकलते हैं, इसी के साथ में ये सेमेनिफेरस ट्यूबल को भी छोड़ देते हैं। और सेमेनिफेरस ट्यूबल को छोड़ने की प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, Spermiation कहते हैं। यानी कि हम कह सकते हैं कि लिबरेशन, या फिर सबसे पहले तो आएगा after the formation of spermatozoa from spermatids, the spermatozoa take nutrition from Sertoli cells. इसके लिए क्या करते हैं, हेड एम्बेडेड, यानी कि धस जाता है, घुस जाता है इसके अंदर सर्टोली सेल के साइटोप्लाज्म में और न्यूट्रिशन लेता है। After taking nutrition the sperm या spermatozoa liberated from Sertoli cell plus साथ में सेमेनिफेरस ट्यूबल, इस प्रोसेस को Spermiation कहते हैं। तो हम बोलेंगे liberation of sperms from seminiferous tubules. क्या बोलते हैं इस प्रोसेस को?
Spermiation. एग्जाम में बहुत क्वेश्चन आता है, what is the difference between spermiogenesis and spermiation. Confusion होता है, अभी तो पता लग रहा है साफ कि spermiogenesis क्या है, transformation of spermatids into spermatozoa is called spermiogenesis. लेकिन liberation of sperms from seminiferous tubule, या फिर आप सर्टोली सेल भी लिख सकते हो सेमिनिफेरस की जगह, वो एकदम निकल जाता है वहां से, तो इसको क्या बोलेंगे, स्पर्मिएशन। ठीक, अब यहाँ पे दो तीन वर्ड और आते हैं, देखिए यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, दो तीन वर्ड और है। एक तो हमने पढ़ा कि एक तो हो गया यहाँ पर हमारा स्पर्मिएशन, जो आपको पता है सेमिनिफेरस ट्यूबुल से निकलने की प्रोसेस को स्पर्मिएशन बोलते हैं। एक हो गया था, अभी देखा हमने spermiogenesis, जो क्या है, स्पर्मेटिड से Spermatozoa बनने की प्रोसेस को बोलते हैं। एक आता है सेमाइनेशन, सेमाइनेशन। एक आता है इजैकुलेशन, इजैकुलेशन। एक वर्ड होता है Insemination, Insemination. इनको आपको याद रखना जरूरी है। समाइनेशन क्या है, देखिए स्पर्मिएशन था liberation of sperm from seminiferous tubule, तो क्या है स्पर्मिएशन। और इसकी बात कर ली थी। और समाइनेशन का मतलब क्या होगा, liberation of sperm from testes, जब पूरी टेस्टीज से ही बाहर निकल जाएगा, मतलब सेमिनिफेरस ट्यूबुल से छोड़ो, आगे रेडी टेस्टीज एपिडिडिमिस वहां से निकल के बाहर निकल जाएगा, यानी कि वास डिफरेंस तक पहुंच जाएगा, वो भी टेस्टिस से पूरा बाहर निकल गया, तो उसको बोलेंगे समाइनेशन। इजैकुलेशन मतलब liberation of sperm spermatozoa from male body, जब मेल बॉडी से बाहर निकल जाएगा तो इजैकुलेशन। और Insemination कब बोलेंगे कि जब मेल बॉडी से बाहर निकल के कहाँ पहुंच जाएगा, फीमेल ट्रैक्ट यानी कि वेजाइना में पहुंच जाएगा, तो बोलेंगे Insemination. क्योंकि आपको पता है कि हर इजैकुलेशन Insemination नहीं होता। नॉर्मल में अगर मेल बॉडी से इजैकुलेट हो रहा है, सीमेन बाहर निकल रहा है जिसमें कि स्पर्म है, उसको बोलेंगे इजैकुलेशन। अगर ये इजैकुलेशन फीमेल वेजाइना के अंदर हो रहा है तब उसको बोलेंगे Insemination. तो ये कुछ वर्ड थे। प्लस आपको याद रखना है यहां पर, और आपको क्या याद रखना है, देखिए एक एक चीज क्लियर होगी, एक भी क्वेश्चन आपका बोर्ड में या नीट में इस टॉपिक से नहीं छूटेगा अगर आप ध्यान से इस वीडियो को देखते हैं। तो आपको प्लोइडी पूछेंगे तो आपको है स्पर्मेटोगोनियम, इसकी प्लोइडी क्या है आपको पता है 46 है, यानी कि 44 प्लस एक्स वाई, ये कैसे है, डिप्लॉइड है। ठीक, उसके बाद पूछेगा कि प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट की प्लॉइडी क्या है, तो क्या है, 46 है, यानी कि टू एन डिप्लॉइड है। ये भी किससे बनी, इसी से बनी है। फिर आएगा सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, ये क्या है, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, ये है 23, ये हैप्लॉइड है, क्यों? क्योंकि प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में मियोसिस होने के बाद में बनती है। उसके बाद में आती है हमारी Spermatids. Spermatids बनते हैं किससे, मियोसिस सेकंड होने के बाद सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट से बनती है, तो इनका भी क्या है 23, ये भी हैप्लॉइड है। अब इसमें पूछ लें कि भाई एक्स होगा कि वाई होगा, तो आपको याद रखना है एक्स भी आधे एक्स वाले होंगे आधे वाई वाले होंगे। उसके बाद में Spermatozoa जो कि है ही हैप्लॉइड स्पर्मेटिड से बनेंगे। तो ये था हमारा जो नॉर्मल प्रोसेस है spermatogenesis की, वो हमने देखी, जिसमें कि हमारे तीन फेस में हम डिवाइड कर सकते हैं इसको। पहला आता है मल्टीप्लिकेशन फेस, मल्टीप्लिकेशन फेस। दूसरा फेस आता है ग्रोथ फेस, अगर आप डिवाइड करना चाहो तो, अदरवाइज नॉर्मल पढ़ सकते हैं। तीसरा फेस आता है मैच्योरेशन। मैच्योरेशन फेस की एक ध्यान रखना है कि कब शुरू होगा, जब मियोसिस फर्स्ट शुरू हो जाएगी तब मैच्योरेशन शुरू हो जाएगा और एंड तक चलेगा जब तक प्रोसेस खत्म नहीं होगी। तीन फेस में डिवाइड कर सकते हैं। अब जो है ये तो प्रोसेस हमने देखी, अब हमें ये देखना है कि पूरी प्रोसेस के अंदर हॉर्मोन्स का रोल काफी अहम होता है। तो इसमें अब हम आगे देखते हैं हार्मोनल रेगुलेशन इन spermatogenesis. देखिए अब है हार्मोनल रेगुलेशन ऑफ spermatogenesis, या कहें कि हॉर्मोन्स spermatogenesis की प्रोसेस को कैसे अफेक्ट करते हैं, कैसे प्रभावित करते हैं। अब देखिए इसको समझते हैं एक फ्लो चार्ट से। देखिए जो हाइपोथैलेमस है, कहाँ है, हमारे स्कल में, ब्रेन रीजन में है। क्या करता है, जीएनआरएच, गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन। देखो गोनेडोट्रोपिन्स हमारे कौन से होते हैं, दो हैं, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन एलएच और एफएसएच फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, जो कि रिलीज करती है हमारी एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड। तो ये क्या करते हैं, उनको रिलीज करवाने वाले हार्मोन है। तो ये जीएनआरएच कहाँ, किस पे अटैक, किस पे स्टिमुलेट करेगा, उत्तेजित करेगा एंटीरियर पिट्यूटरी को। स्टिमुलेट किया, एंटीरियर पिट्यूटरी ने क्या किया, गोनेडोट्रोपिन्स रिलीज किए। क्या किए, गोनेडोट्रोपिन्स रिलीज किए। गोनेडोट्रोपिन्स जो है, गोनेड आ रहा है, गोनेड का मतलब क्या, टेस्टिस और ओवरी। यहां पर हम बात कर रहे हैं स्पर्म बनने की, तो टेस्टिस की बात, गोनेड क्या हुआ, टेस्टिस हुई यहां पर। तो गोनेडोट्रोपिन्स हुए, तो गोनेडोट्रोपिन रिलीज करेंगे। गोनेडोट्रोपिन्स हमारे क्या हैं, दो टाइप के हैं, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन या मेल में क्या बोलते हैं इसको, इंटरस्टिशियल सेल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, और दूसरा है हमारा एफएसएच फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। अब देखिए जो एलएच है उसको रिसीव करने के जो रिसेप्टर है वो लेडिग सेल के पास होते हैं, जो कि इंटरस्टिशियल स्पेस में है, सेमिनिफेरस ट्यूबुल से बाहर है वहां पर। और जो एफएसएच को रिसीव करने के जो रिसेप्टर्स हैं वो सर्टोली सेल के ऊपर होते हैं, जो कि कहाँ है, सेमेनिफेरस ट्यूबुल के अंदर है सर्टोली सेल और बाहर लेडिग सेल है। अब लेडिग सेल क्या करेगी, सबसे पहले टेस्टोस्टेरोन लेवल को बूस्ट करेगी, उसको बढ़ाएगी, जो कि रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के ऊपर जाके इफेक्ट करेगा। टारगेट ऑर्गन टेस्टिस होगी, वहां पर स्पर्म बनने की प्रोसेस शुरू होगी, प्लस सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स को डेवलप होंगे बॉडी के अंदर, ठीक है, जेनिटल ऑर्गन डेवलप होंगे तभी तो जाके उसमें स्पर्म बनेगा। अब यहाँ पर बात आती है कि जब एक्सेस में टेस्टोस्टेरोन बनने लगता है बॉडी में, तो यहीं से क्या होगा, यहाँ से निगेटिव फीडबैक जाएगा। निगेटिव फीडबैक जाएगा किसके पास, हाइपोथैलेमस के पास, जो कि जीएनआरएच को रोक देगा। जीएनआरएच नहीं आएगा तो एंटीरियर पिट्यूटरी गोनेडोट्रोपिन यानी एलएच एफएसएच को रिलीज नहीं करेगी, जिससे कि ये बाकी की प्रोसेस है यानी कि स्पर्म बनना रुक जाएगा, ठीक। या फिर ये निगेटिवली इसको अटैक करेगा एंटीरियर पिट्यूटरी को, और एंटीरियर पिट्यूटरी सीधा बिना जीएनआरएच के इफेक्ट के सीधा क्या करेगी, एलएच और एफएसएच को रिलीज करना बंद कर देगी, ठीक। दूसरी तरफ हम इधर आते हैं तो सर्टोली सेल क्या करती है, सर्टोली सेल के ऊपर जो है स्टिमुलेट किया एफएसएच ने, सर्टोली सेल जो है प्रोलिफरेट हुई, ग्रो करेगी साइज में, डेवलप होगी, जिससे कि स्पर्म जो बन रहा है उसको न्यूट्रिशन दिया जा सकेगी। बिना न्यूट्रिशन के स्पर्म मैच्योर नहीं होगा, उसमें कोई भी एबिलिटी आगे चल के नहीं आएगी। तो सर्टोली सेल को स्टिमुलेट किया एफएसएच ने, इसका प्रोलिफरेशन हुआ, इसको डेवलपमेंट हुआ। इसका क्या करती है, एक तो ये न्यूट्रिशन देने का काम करती है, प्लस एंडोक्राइन सेल की तरह भी काम करती है। एंडोक्राइन का मतलब क्या होता है, केमिकल्स यानी हार्मोन रिलीज करना। जैसे एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन, आप लिख लेना इसको, क्या फुल फॉर्म है, एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन, ये रिलीज करती है, जिससे कि spermatogenesis की प्रोसेस को स्टिमुलेट किया जा सके। कैसे, अब ये क्या करती है, देखो लेडिग सेल जो है यहाँ पर है, क्या करेगी, टेस्टोस्टेरोन रिलीज करेगी। अभी टेस्टोस्टेरोन को कहाँ डाल लेगा, सेमेनिफेरस ट्यूबुल के अंदर आएगा। तो सेमेनिफेरस ट्यूबुल के अंदर कंसंट्रेशन हाई हो जाए टेस्टोस्टेरोन की, उसका काम कौन करता है, एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन करती है, और ये कौन रिलीज करता है, सर्टोली सेल। इसलिए हेल्प भी करती है किसमें, spermatogenesis. अब बात ये होगी कि मान लीजिए यहाँ पर टेस्टोस्टेरोन काफ़ी अच्छा है, स्पर्म अच्छे से प्रोड्यूस हो रहे हैं, लेकिन मान लीजिए कि स्पर्म बहुत ज़्यादा एक्सेस में जब प्रोड्यूस होते हैं, एक्सेस spermatogenesis होती है, तो सर्टोली सेल एक दूसरा हार्मोन रिलीज करती है जिसका नाम है इनहिबिन, जो क्या करेगा, जो निगेटिव फीडबैक देगा, निगेटिव फीडबैक देगा किसके पास, या तो हाइपोथैलेमस जो कि गोनेडोट्रोपिन रिलीज करना बंद कर देगा, जिससे कि एंटीरियर पिट्यूटरी एलएच एफएसएच नहीं करेंगे और ये सारी प्रोसेस रुक जाएंगी, स्पर्म बनना रुक जाएगा, या फिर डायरेक्टली एंटीरियर पिट्यूटरी को टारगेट करेगा, निगेटिव फीडबैक इसको देगा और ये गोनेडोट्रोपिन रिलीज करेगी। इसको बोलेगा कि भाई अभी अच्छे खासे नंबर में स्पर्म है हमारे पास, अभी कुछ टाइम के लिए स्पर्म बनने की प्रोसेस को रोकिए, तो ये सब चीज़ें यहाँ से रुक जाएंगी। इस तरीके से हार्मोनल रेगुलेशन होता है, ठीक है। तो ये था हमारा hormonal regulation of spermatogenesis. Hope आपको अच्छा लगा हो, ये प्रोसेस आपको अच्छे से समझ आई हो। कोई डाउट हो, कुछ प्रॉब्लम हो तो कमेंट कीजिए, आपको उसका सॉल्यूशन जरूर मिलेगा। हैंड रिटन नोट्स आपको जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू.